नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश पंचायत चुनाव में जहां भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा था, लेकिन अब 2022 में होने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस झटके देने शुरू कर दी है। कई नेताओं को अपने पार्टी में शामिल करा लिया है, जिससे उत्तर प्रदेश की राजनीतिक सरगर्मियां और भी बढ़ गई हैं। इसी के साथ ही आपको बता दें, महाराष्ट्र में भी भारतीय जनता पार्टी को झटका लगा है। ये झटका कोई और नहीं बल्कि भाजपा के नेताओं ने दिया है। अपने पार्टी को झटका देते हुए कई नेता शिवसेना में शामिल हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, दोनों खबरों के बारे में आपको डिटेल से जानकारी देंगे कि उत्तर प्रदेश में कितने नेता कांग्रेस में शामिल हुए हैं और महाराष्ट्र में भाजपा के कितने नेता शिवसेना में शामिल हुए हैं और कौन से नेता शामिल हुए हैं। लेकिन आपको क्या लगता है, क्या 2022 में होने वाले उत्तर प्रदेश चुनाव में क्या इस बार भी भारतीय जनता पार्टी की ही जीत होगी या फिर क्या बड़ा उलटफेर होने की संभावना बन रही है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। साथ ही इस वीडियो पर अपना एक लाइक जरूर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल को जरूर प्रेस कर लें। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, आगामी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 में होने वाला है, लेकिन इससे पहले ही तोड़फोड़ और दल बदल की राजनीति अभी से तेज हो गई है। कई नेता कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए हैं। साथ ही महाराष्ट्र में भी भाजपा को झटका लगा है। भारतीय जनता पार्टी को झटका देते हुए भाजपा के छह पार्षद शिवसेना में शामिल हो गए हैं। जी आपको बता दें, महाराष्ट्र के जलगांव में मुक्ताई नगर नगर परिषद के भारतीय जनता पार्टी के छह पार्षदों ने शिवसेना का दामन थाम लिया है। बताया जा रहा है कि इन सभी नेताओं को राष्ट्रीय क्रांति पार्टी नेता एकनाथ खड़से का काफी करीबी माना जाता है। जलगांव से रिश्ता रखने वाले खड़से पिछले साल भारतीय जनता पार्टी से अलग होकर एनसीपी में शामिल हुए थे, लेकिन अब एक के बाद एक भारतीय जनता पार्टी के नेता कहीं शिवसेना में शामिल हो रहे हैं तो कहीं एनसीपी में शामिल हो रहे हैं। राज्य के मंत्री एकनाथ शिंदे ने इस बात की जानकारी दी कि छह भारतीय जनता पार्टी के पार्षद शिवसेना में शामिल हुए हैं। उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि मुक्ताई नगर नगर परिषद के भाजपा के छह पार्षद, जिनमें पीयूष भागवत महाजन, मुकेश वानखेड़े, संतोष प्रहलाद कोहली, यूनुस खान, आरिफ आजाद और नूर खान मुंबई में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की मौजूदगी में शिवसेना में शामिल हुए हैं। वहीं राज्य मंत्री एवं शिवसेना नेता गुलाब राव पाटिल ने बताया कि ये सभी पार्षद अपनी मर्जी से शिवसेना में शामिल हुए हैं। उन्होंने बताया कि हमने इन पार्षदों पर किसी भी तरह का कोई दबाव नहीं डाला था। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय क्रांति पार्टी ने एकनाथ खड़से का स्वागत किया था और हम उनके समर्थकों का शिवसेना में स्वागत करते हैं। तो एक के बाद एक भारतीय जनता पार्टी को झटके पे झटका लग रहा है। अब झटका देते हुए भारतीय जनता पार्टी के छह पार्षद शिवसेना में शामिल हो गए हैं। हालाँकि बात करें उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश में भी अभी से ही चुनावी तैयारियाँ ज़ोर पकड़ने लगी हैं। अब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को कांग्रेस अपने पार्टी में शामिल करना शुरू कर दी है। भाजपा के वार्ड और मंडल के पदाधिकारियों को तोड़कर पार्टी में शामिल करने की शुरुआत कांग्रेस नेताओं ने कर दी है। इतना ही नहीं, पार्टी छोड़कर आए पदाधिकारियों को कांग्रेस पार्टी के ऑफ़िस लखनऊ ले जाकर प्रदेश अध्यक्ष से उनको प्राथमिक सदस्यता भी दिलाई जा रही है। चुनाव से कुछ महीने पहले ही मज़बूत क्षेत्रीय पार्टी के सिपह सलाहकार तोड़कर उन्हें अपनी पार्टी में शामिल करते हैं। इससे जहाँ मज़बूत स्थिति में रहने वाली पार्टी और उसके नेताओं का मनोबल टूटता है, वहीं इसका फ़ायदा कई राज्यों में देखने को मिला है। पिछले कई चुनाव में राजनीतिक पार्टियों की नीति नेता इसी रणनीति पर काम कर रही है। अब कांग्रेस के क्षेत्रीय पदाधिकारियों ने भी इसी रणनीति पर काम करना शुरू कर दिया है। भाजपा के मंडल और वार्ड स्तर के पदाधिकारियों को तोड़कर वो कांग्रेस पार्टी में शामिल कराने की होड़ लग गई है। पिछले एक माह में 40 से ज़्यादा पदाधिकारियों को कांग्रेस पार्टी की सदस्यता दिलाई जा चुकी है। वहीं प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव विकास अवस्थी का कहना है कि कांग्रेस में उन सभी लोगों का स्वागत है जो अपनी पार्टी की नीति नियत से खुश नहीं है। जो लोग कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं, वो अपनी मर्ज़ी से पार्टी में आ रहे हैं। किसी भी प्रकार का किसी भी नेता पर दबाव नहीं बनाया जा रहा है। तो चुनाव से पहले ही दल बदल की राजनीति तेज हो गई है। पिछले एक महीने में 40 से ज़्यादा पदाधिकारियों को कांग्रेस अपनी पार्टी में शामिल करा चुकी है। अब कांग्रेस पूरी तैयारी में जुट गई है कि उत्तर प्रदेश में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीती जा सके। हालाँकि कांग्रेस का मुकाबला भारतीय जनता पार्टी से तो है ही, इसके साथ ही मुख्य विपक्षी पार्टियाँ सपा और बसपा के साथ भी चुनावी मुकाबले का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि ये सभी पार्टियाँ अभी मज़बूत स्थिति में हैं। वहीं आपको बता दें, तेजस्वी सूर्या और रवि सुब्रमण्यम की तत्काल गिरफ्तारी की कांग्रेस ने मांग की है। कांग्रेस ने इन पर पैसे कमाने का गंभीर आरोप लगाया है। जी आपको बता दें, कांग्रेस के प्रवक्ता पवन खेड़ा ने भारतीय जनता पार्टी की युवा सांसद तेजस्वी सूर्या के अंकल रवि सुब्रमण्यम के कथित लीक ऑडियो को लेकर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि एक ऑडियो रिकॉर्डिंग सामने आया है जिसमें अस्पताल का एक स्टाफ मरीज़ को बता रहे कि वैक्सीन की कीमत नौ सौ रूपए से कम नहीं हो सकती है। अगर वो रवि सुब्रमण्यम से संपर्क करे तो इसे सात सौ रूपए में मंगा सकते हैं। वहीं पूरे शहर में तेजस्वी सूर्या की होर्डिंग लगी है, जिसमें लोगों को एक खास अस्पताल में वैक्सीन लेने को कहा जा रहा है। कांग्रेस का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के नेता इस महामारी के दौर में भी अवसर की तलाश में हैं। कांग्रेस प्रवक्ता ने निशाना साधते हुए कहा कि आम लोगों के लिए सरकारी अस्पतालों में वैक्सीन मौजूद नहीं है। ऐसे में हम जानना चाहते हैं कि इन प्राइवेट अस्पतालों में यह वैक्सीन कैसे मिल रही है। ऐसे समय में जब लोग वैक्सीन लगवाने के लिए आतुर हैं, वहीं भारतीय जनता पार्टी के प्रतिनिधि लोगों से पैसे कमाने की कोशिश कर रहे हैं। साथ ही कांग्रेस पार्टी ने मांग की है कि तेजस्वी सूर्या और भारतीय जनता पार्टी के तीन बार के विधायक रह चुके रवि सुब्रमण्यम के खिलाफ एफआईआर दर्ज की जाए। यह वैक्सीन के बदले कैश वाला मामला है, इसलिए तेजस्वी सूर्या के सांसद की सदस्यता और उसके अंकल रवि सुब्रमण्यम की विधायक सदस्यता रद्द की जानी चाहिए। हमारी मांग है कि दोनों भारतीय जनता पार्टी नेताओं को तत्काल गिरफ़्तार किया जाए। वहीं आपको बता दें, babaramdev की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। अब पतंजलि आयुर्वेद के एक फैक्ट्री पर छापा मारते हुए उसे सीज कर दिया गया है। जी आपको बता दें, एलोपैथ पर टिप्पणी मामले में इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी आईएमए के 1000 करोड़ के मानहानि केस के बाद babaramdev और राजस्थान सरकार के निशाने पर आ गए हैं। सरकार की ओर से देर रात babaramdev की पतंजलि कंपनी के सरसों के तेल में मिलावट की आशंका के चलते अलवर स्थित खैरथल फैक्ट्री को सीज कर दिया गया है। जिला कलेक्टर की अगुवाई में हुई इस कार्रवाई की वीडियोग्राफी भी करवाई गई है। जी आपको बता दें, इससे पहले babaramdev की कंपनी पतंजलि के सरसों के तेल पर खाद्य तेल उद्योग संगठन एसईई भी आपत्ति जता चुका है। संगठन को कंपनी के उस विज्ञापन पर ऐतराज था जिसमें दावा किया गया था कि सरसों के अन्य ब्रांड के कच्ची घानी तेल में मिलावट है। हालांकि अब राजस्थान के अलवर जिले के खैरथल में babaramdev की पतंजलि ब्रांड के नाम से सरसों के तेल की पैकिंग और मिलावट किए जाने की सूचना के बाद प्रशासन ने सिंघानिया ऑयल मिल पर छापा कर फैक्ट्री को सीज कर दिया है। बताया जा रहा है कि पतंजलि के नाम पर मिलावटी सरसों तेल सप्लाई करने के आरोप में बुधवार देर रात जिला प्रशासन ने यह कार्रवाई की। खैरथल में इस्माइलपुर रोड पर औद्योगिक क्षेत्र में स्थित सिंघानिया ऑयल मिल पर छापा मारा गया और भारी दल बल के साथ पहुंची टीम ने फैक्ट्री को सील कर दिया। इसके बाद गुरुवार शाम को जांच कमेटी की टीम अलवर योगेश डांगुर के नेतृत्व में फैक्ट्री में पहुंची। फिलहाल इस मामले की जांच की जा रही है कि क्या वाकई तेल में मिलावट की जा रही है या फिर यह शिकायत किसी द्वेष भावना से लगाया गया है। लेकिन कहीं न कहीं रामदेव की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। वहीं आपको बता दें, समाजवादी पार्टी के नेता एवं सांसद आजम खां को लेकर हॉस्पिटल से बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। जी आपको बता दें, समाजवादी पार्टी सांसद आजम खां को ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया है। जी आपको बता दें, कोरोना संक्रमित होने के बाद लखनऊ के मेदांता अस्पताल में इलाज करा रहे समाजवादी पार्टी के सांसद आजम खां की हालत अभी नाजुक बताई जा रही है। मेदांता की तरफ से जारी स्वास्थ्य बुलेटिन के मुताबिक आजम खान की हालत अभी क्रिटिकल बनी हुई है। हालांकि बताया जा रहा है कि स्थिति नियंत्रण में है। वहीं आजम के बेटे अब्दुल्ला आजम की रिपोर्ट यानी कोरोना की रिपोर्ट निगेटिव आई है। जी आपको बता दें, रामपुर से सांसद आजम सीतापुर जेल में बंद थे। हालात खराब होने पर 9 मई को उन्हें लखनऊ के हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। बताया जा रहा है कि आज़म खान के फेफड़ों में फाइब्रोसिस और कैविटी पाए जाने के बाद उन्हें आईसीयू में तीन से पाँच लीटर ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया है। आज़म खान की हालत ठीक होने के बाद कुछ दिन पहले उन्हें जनरल वार्ड में शिफ्ट किया गया था, लेकिन हालत बिगड़ने पर दोबारा उन्हें आईसीयू में शिफ्ट किया गया है। इस बात की जानकारी खुद हॉस्पिटल के डायरेक्टर राकेश कपूर ने दिया है। राकेश कपूर ने बताया कि आज़म खान के फेफड़ों में फाइब्रोसिस और कैविटी पाए जाने के बाद उनका सबसे संबंधित इलाज शुरू कर दिया गया है। उनकी स्थिति गंभीर है। इस समय उन्हें ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया है। उन्होंने बताया कि आज़म खान को डॉक्टरों की सघन निगरानी में रखा गया है। मेदांता लखनऊ की क्रिटिकल केयर एक्सपर्ट टीम उनके बेहतर इलाज के लिए लगातार कोशिश में जुटी हुई है। वहीं आपको बता दें, कांग्रेस ने उत्तर प्रदेश में 10 लाख मेडिकल किट बांटने का बड़ा ऐलान कर दिया है और साथ ही हर ब्लॉक के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी करने का भी ऐलान किया है। जी आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में कांग्रेस कमेटी अब गाँव में 10 लाख मेडिकल किट भेजने जा रही है। कोरोना की दूसरी लहर आने के बाद कांग्रेस ने पूरे प्रदेश में सेवा सत्याग्रह की शुरुआत की थी और अब उसी सेवा सत्याग्रह की दूसरी कड़ी में प्रदेश के अट्ठावन हज़ार से ज़्यादा ग्राम पंचायतों में लगभग 10 लाख मेडिकल किट कांग्रेस भेजेगी। पार्टी की तैयारी है कि उत्तर प्रदेश के हर एक ब्लॉक में लगभग 800 मेडिकल किट भेजी जाए। इसमें कोरोना के मरीजों को दी जाने वाली सभी आवश्यक दवाएँ मौजूद हों। और साथ ही कांग्रेस ने हर ब्लॉक के लिए अलग अलग हेल्पलाइन नंबर जारी करने का भी निर्णय लिया है, जिस पर लोग फ़ोन करके दवा की मांग कर सकते हैं। यहाँ चिकित्सक भी उपलब्ध होंगे जो मरीज़ को दवा से जुड़े जानकारियाँ देंगे, यानी क्या दवा खानी है, किस दवा का कैसे प्रयोग करना है, उससे जुड़ी परामर्श और डॉक्टर देंगे।